अध्याय ग्यारह जब येशु अपने बारहत चेलों को आज्या दे चुका, तो वो उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया। यूहन्ना ने बंदी ग्रह में मसीह के कामू का समाचार सुनकर अपने चेलों को उससे ये पूछने भेजा कि येशु ने उतर दिया, जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो, वो सब जाकर यूहन्ना से कह दो, कि अंधे देखते और लंगडे चलते फिरते हैं, कोडी शुद किये जाते हैं, और बहिरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाए जाते हैं, और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है, और धन्य है वो, जो मेरे कारण ठोकर न खाये। को देखने? हाँ, मैं तुमसे कहता हूँ, वरन भविश्य द्वक्ता से भी बड़े को, ये वही है, जिसके विशे में लिखा है, देख, मैं अपने दूद को तेरे आगे भेजता हूँ, जो तेरे आगे तेरा मार्ग तयार करेगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो स्त्रिय के राज्य में छोटे से छोटा है, वो उससे बड़ा है, युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले के दिनों से अब तक स्वर्ग के राज्य पर जोर होता रहा है, और बलवान उसे चीन लेते हैं, युहन्ना तक सारे भविश्य द्वक्ता और व्यवस्था भविश्य द्वानी करते रहे, और चाहो तो मानों, एलिया जो आने वाला था, वो यही है, जिसके सुनने के कान हो, वो सुन ले, मैं इस समय के लोगों की उपमा किस से दूँ, वे उन बालकों के समान हैं, जो बाजारों में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं, हमने तुमारे ये बांसली बजाई और तुम ना नाचे, हमने विलाप किया और तुमने चाती नहीं पीटी, क्योंकि युहन्ना न खाता आया और न पीता, और वे कहते हैं कि उसमें दुष्टात्मा है, मनुष्य का पुत्र खाता पीता आया, और वे कहते हैं, देखो पेटू प्यक्कड मनुष्य, महसूल लेने वालों और पापियों का मित्र, पर ज्यान अपने कामों से सच्चा ठहराया गया है। तब वो उन नगरों को उलाहना देने लगा, जिन में उसने बहुतेरे सामर्थ के काम किये थे, क्योंकि उन्होंने अपना मन नहीं फिराया था। वे कब के मन फिरा लेते। परंतू मैं तुमसे कहता हूँ कि न्याय के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा अधिक सहने योग्य होगी। और हे कफर नहूम, क्या तू स्वर्ग तक उँचा किया जाएगा, तू तो अधो लोग तक नीचे जाएगा, जो में किये जाते, तो वो आज तक बना रहता, पर मैं तुमसे कहता हूँ, न्याय के दिन तेरी दशा से सदोम के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी। उसी समय येशू ने कहा, हे पिता, स्वर्ग और प्रिथ्वी के प्रभू, तेरा मैं धन्यवात करता हूँ, कि तूने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रगट किया है, हाँ, हे पिता, क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा, मेरे पिता ने मुझे सब और कोई पुत्र को नहीं जानता, केवल पिता, और कोई पिता को नहीं जानता, केवल पुत्र और वो जिस पर पुत्र उसे प्रकट करना चाहे, हे सब ठके और बोज से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुमें विश्राम दूँगा, मेरा जुआ अपने ऊपर कि मेरा जुआ सहज और मेरा बोज हलका है।